हेलो फ्रेंड्स आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्वी चैनल ऑनलाइन स्टाडियों में बहुत बहुत स्वागत है और आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं ग्रैंड्स लैम टेनिस टूनामेंट दोजार अठार के महिला और पूरूस एकल विजयता के बारे में तो आप इस वीडियो को पूरा एंट देखेगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सेरह जुरूर कर दीजेगा और चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वेल को आन रखे ताकि आने विडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंशती रहे तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं मिना आपका टाइम को वेस्ट करते हुए देखे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पूरूस ए तो आरी चीज़े समझ में आ जाएंगी कि आखिर Grand Slam tennis tournament होता क्या है और उसमें कितने खेल होते हैं तो मैंने आपको यहां पर छोटा सा एक तौर पर बता देता हूं कि Grand Slam डेखे चार प्रत्यवगताई होती है total grand slam में पहला होता है Australian open दूसरा होता है French open और 3rd होता है Bimanland and और चौथा जो होता है वो लास्ट होता है जो कि अपको होता है US Open और इनी चार को हम लोग यहां पर डिसक्स करेंगे जो कि हम मैंने ट्रिक के माधन से आपको समझाओंगा यह मैंने चार जो रखा है वो लाइन वाइन यानि की करम से सजा कर रखा है ठीक है तो अगर आपको नहीं पता है Grand Slam के बारे में तो आप उस वीडियो को जरूर देख ले जागा जो कि मैंने आपको recommended की है ठीक है description ने भी मैंने link के दे रखिया आप वहां से भी देख सकते या फिर वीडियो के end में भी आपके skin इन पर मिल जाएगी तो फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको अगर पता हो Grand Slam के बारे में तो बहुत अच्छी बात है आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी तो देखिए सबसे पहले में लोग बात करते हैं पूरुस एकल वर्ग में बिजयता 2018 के कौन-कौ है बोलने में हमारा यहां पर हां फैरख का कोई मतलब नहीं हो रहा ध्यान से रखना रोहा है ठीकी है तो देखिए सबसे पहले में लोग बात करेंगी रो का मतलब क्या है रोजघर फेजगर विजयता तो रहें लेकिन किसमें रहें तो देखिए मैंने आपको बताए कि अब एस्ट्रेलियन ओपन 2018 की जो बीजेता रहे वो कौन रहे तो रोजर फेडर है जो की स्विजर लैंड के है ठीक है और उसी के बात करेंगे रो रा तो अब यहां पर बात आ रही है रा तो रा जब दूसरी बात पहरी तो दूसरा नंबर क्या खिला जाता है फ्रेंच ओप बनायता है ठीक है है मैं यहां पर कोई मतलब नहीं रखना अब यहां बात करेंगे ना ना ठीक है तो देखें ना का मतलब यानि की थर्ड नंबर तो थर्ड नंबर पर कौन सा खेल खिला जाता है वो होता है बीमंडलन ठीक है तो बीमंडलन जो होता है उसमें बीजेता रह में जो 2018 की जो बिजेता बने हैं असानी से आपको याद हो गई होगी ठीक है आप इस ट्रिक को याद रखेगा कोई भी दिक्कत नहीं आएगी रो रहा है नाना दोस्तों मैं आपको एक और ही चीज बता रहा चाहता हूं कि मैं 2017 की भी ट्रिक लेकार आने वाला हूं कि 2017 की जो Grand Slam जो बिजेता बने हैं उनके बारे में एक ट्रिक जल्द से जल्द लेकर आने वाला हूं तो उस वीडियो के लिए भी आप वेट कर सकते हैं चलिए बात करते हैं महिला एकल वर्ग में बिजेता कौन बनी है तो देखिए अब हम लोग उपर में पूरुस एकल की बात कर अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे महिला एकल वर्ग में 2018 की विजेता कौन-कौन बनी है तो ठीक उसी तरह यहाँ पर भी हम लोग चार लोगों की बात करेंगे क्योंकि चारो जो Grand Slam हुई है उनमें विजेता कोई ना कोई बना ही होगा तो यहाँ पर हम लोग चारो की चारो के बारे में discuss करेंगे तो देखें लाइन से मैंने सजा रखा है उसी तरह विल्कुल उपर की तरह ही तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाया हूँ कैसी है एंजलीना ठीक है मैंने अगर आपको किसी लड़की से बोलना हो कि पूछना हो कि आप कैसी है एंजलीना तो तो कह का मतलब होगा कैरोलीन वोजी नियाकी जो की डेनमार्क की है और इन्होंने कौन सा जीता जैसे कि हम लोगों ने ऊपर में बात किया था पहला जो खेल होता वो क्या होता है ऐस्ट्रेलियन ओपिन टीक है मैं आपको बार-बार रिकमेंड कर रहा हूं कि आप ऊपर में ज का मतलब यहाँ पर होता है सीमोना हेलिप जोकी आपका इन्होंने जीता है फ्रेंच. ओमेर रख्या और इसनोंने महिला एक पहलूर वर्ग में अधियता रहें है सीमोना हैलैप यह रोमानिया की है ठीक है अब नेक्ट बात आती है एंजलीन जहां पर थर्ड नमबर एंजलीन है तो देखे एंजलीन जो थी इसका मतलब होता है एंजली करबर जो की जर्मेनी की है और इन्होंने क्या जीता है तो एक महिला एकल वीमंडलन का किताब जीता है 2018 में ठीक है अब देखे लास्ट में आता है ना तो ना का मतलब होता है नावोमी उसाका जो की जापान की है और इन्होंने जीता है अपका लास्ट में क्या होता है तो यूएस ओपेन खेला जाता है सबसे अंतीम में ठीक है तो नावोमी उसाका जो है वो यूएस तो आपके लिएבה जाहिए तो आप कमेन्ल HC बेंट के बोल सकते हैं कि सर आप इस टॉपफीक ए bubblesबना कर पूरी कोस्पपक करूंगा कि आपके लिए उस टॉपफीक पे विडियो बनाकर आपकर प्रोवाइड कर सको तो अगर आपको और ही वीडियो देखने हैं तो keep watching, keep learning, have a good day.